बाजार में अजीब हलचल, डाउ यहाँ पर तकरीबन 1800 पॉइंट टूट गया कल। दुनिया का बाजार टूटा लेकिन हमारा बाजार यहाँ पर नीचे से शुरुआत करके यहाँ पर ऊपर की तरफ जाने लगा। और आज मार्केट देखने के बाद एक चीज साफ हो गया कि 12 साल के बाद वो वापस आ गया, वापस आ गया यहाँ पर Dead Cat Bounce, जिसको यहाँ पर देखा गया था आज से तकरीबन कुछ सालों पहले, और आज वो यहाँ पर देखने को मिला। क्या होता है ये Dead Cat Bounce और कैसे आपको इससे बचने की सख्त जरूरत है, जानिए मेरे साथ आज के वीडियो में। नमस्कार, मैं अंकित, आप है MARKET Maestroo में। बाजार से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बाजार आज यहाँ पर बिल्कुल दिल तोड़ने वाला था, क्योंकि सारे फायर पावर यहाँ पर रेडी रखा हुआ था कि अभी अपन को अटैक करना पड़ेगा। बाजार भी यहाँ पर हमारे एकदम पास आ गया था। काफी दिनों के पेशेंस के बाद ऐसा लगा कि अब मौका यहाँ पर बन रहा है, लेकिन पास आते आते वो एकदम से यहाँ पर दूर चला गया। मैं बोलना क्या चाहता हूँ कि हम यहाँ पर बिल्कुल रेडी थे एक्यूमुलेट करने के लिए, बाय करने के लिए, लेकिन 12 बजे के बाद यहाँ पर बाजार में एक रिवर्सल सा देखने को मिला और जो अपॉर्चुनिटी थी वो हमें प्रॉपर अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। ज़्यादा गिरावट भी नहीं था, 2-5% का गिरावट था। तो क्या हुआ आज मैं यहाँ पर डिकोड करता हूँ। दो कारण थे जिसके वजह से ऐसा कुछ हमें देखने को मिला है। तो अगले 10 मिनट आप एकदम चिपक के देखिए और आप समझ जाएंगे कि यहाँ पर क्या हुआ। उसके बाद मैं आपको Dead Cat Bounce भी यहाँ पर बताऊंगा जिसकी आशंका यहाँ पर बन रही है। अब देखिए यहाँ पर स्टार्ट कैसे हुआ बाजार। यहाँ पर आप अगर देखोगे कि स्टार्ट कहाँ से हुआ कि डाउ, अगर आप कल देखोगे कि अमेरिकी बाजार नैस्डैक देख लो, एस एन पी देख लो, 6% की गिरावट देखने को मिली थी। पूरे यहाँ पर ग्लोबल मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिली थी। डाउ तकरीबन यहाँ पर दिन खत्म होते होते अट्ठारह सौ, 1800 पॉइंट नीचे देखा गया था, जो one of the biggest fall यहाँ पर देखने को मिला था। उसके बाद पूरी पूरी उम्मीद थी कि भारतीय बाजार भी तकरीबन 4 से 6% नीचे रहने वाला। रात तक सारी सिचुएशन यहाँ पर ठीक लग रही थी, लेकिन सुबह जब यहाँ पर निफ्टी फ्यूचर रात में तकरीबन 9500 के आसपास था, उसके बाद जब सुबह यहाँ पर देखा तो ऐसा लग रहा था कि एक, एक दो हज़ार की फॉल तो हमें देखने को मिलने वाली है, लेकिन सुबह यहाँ पर अचानक से देखा तो यहाँ पर जो फ्यूचर था, डाउ फ्यूचर था, वो प्लस 300 यहाँ पर हो चुका था। और सबसे बड़ा रीज़न जो है वो मार्केट के ऊपर जाने का, ये कोई डोमेस्टिक रीज़न नहीं है। डोमेस्टिक रीज़न के कारण बाजार नीचे भी नहीं आया, डोमेस्टिक रीज़न के कारण बाजार ऊपर भी नहीं गया, बहुत तेजी के साथ नीचे गिरा, 9300 के साथ खुला, 9544 के आसपास यहाँ पर जो था स्टेबल हुआ और उसके बाद खुलने के बाद लगातार यहाँ पर ऊपर की तरफ चलता गया। इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न था जो मैंने आइडेंटिफाई किया वो है डाउ फ्यूचर का ऊपर जाना। सुबह से ही डाउ फ्यूचर अप था, निफ्टी फ्यूचर 9500 से सुबह होते होते 9700 तक आ गया था। तो उस समय यहाँ पर एक आशंका बन गई थी। हमारा बाजार टोटली पूरी तरह से आत्मनिर्भर तो कहीं पे भी नहीं है, पूरी तरह से यहाँ पर अब डिपेंडेंट हो चुका है कि यहाँ पर अमेरिकी बाजार किस प्रकार का ऊपर रहता है तो ऊपर रहेगा, नीचे रहेगा तो नीचे रहेगा। अब आप सब सोच रहे होंगे कि ये यहाँ पर डाउ अचानक से सुबह 300 पॉइंट कैसे ऊपर हो गया डाउ फ्यूचर और धीरे धीरे वो 600 पॉइंट के आसपास पहुंच गया और जैसे जैसे यहाँ पर डाउ फ्यूचर बढ़ा वैसे वैसे हमारा भारतीय बाजार भी ऊपर की तरफ यहाँ पर जाने लगा। एक आश्चर्य वाली बात देखने को मिली कि हमने यहाँ पर एक Dead Cat Bounce एक्सपीरियंस किया है। मैं आगे आपको वीडियो में और इसके बारे में बताता हूँ, लेकिन उससे पहले ये तो मेरा पहला रीज़न था डाउ फ्यूचर। दूसरा रीज़न मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। देखिए, जो बड़े प्लेयर है, मैंने आपको बार बार बताया कि बड़े प्लेयर जब भी कोई अनाउंसमेंट होती है उसके थोड़े दिन पहले से ही सेलिंग करना धीरे धीरे चालू कर देते, एकदम से सेलिंग नहीं करते, धीरे धीरे करते ताकि रिटेल को पता ना चले कि वो कर क्या रहे। अब देखिए पहले क्या हुआ, अगर मैं भारतीय बाजार और फिर अमेरिकी बाजार की बात करूं तो भारतीय बाजार पहले 400 अंक टूटा, उसके बाद 700 अंक टूटा। सेम उसी लाइन में जो यूएस मार्केट था वो तकरीबन 300 पॉइंट टूटा, उसके अगले दिन 282 पॉइंट टूटा। उसके बाद अनाउंसमेंट हुई, एफपीआईज ने वहां पर बेच दिया, रिटेल यहां पर लालच में आया कि बुल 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 है, और जब वो बेच रहे थे तब यहां पर रिटेल ने खरीद लिया। उसके बाद जब रिटेल ने खरीदा, बिग प्लेयर्स बाहर हो चुके थे गेम से। उसके बाद यहां पर फेड की न्यूज आई और बाजार तेजी के साथ Crash हुआ, 1800 पॉइंट यहां पर नीचे आ गया। तो जो बेच के निकल गए थे बड़े प्लेयर्स उनको और यहां पर सस्ते में शेयर्स मिले और उसके बाद उन्होंने यहां पर री एंट्री जमाई। हमें ऐसा लगा था कि वो री एंट्री तो जमाने वाले हैं फ्राइडे को, और आज शायद फ्राइडे ही है, फ्राइडे और सोमवार को, शुक्रवार और सोमवार को री एंट्री करके बाजार को वापस से ऊपर कर देंगे। इसीलिए मैंने यहाँ पर बोला था कि बाइंग की अपॉर्चुनिटी एक्यूमुलेट यहाँ पर कर सकते हैं, 100% श्योर है कि वो आएंगे। लेकिन इतना तेजी एंट्री मैंने कभी देखा नहीं। लगता है कि यहाँ पर अब जो बड़े प्लेयर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट हो रहे हैं और कुछ ही घंटों में यहाँ पर पूरा का पूरा जो गेम था वो यहाँ पर बदल गया। और ये सब में रिटेल को बिल्कुल भी मौका नहीं मिला। आज जो आप बढ़त देख रहे हो वो बोलने में अच्छा लगता है कि बढ़ गया मार्केट, ऐसा हुआ या गिरा नहीं मार्केट, लेकिन आप यहाँ पर समझने की कोशिश करिए कि पूरा जो गेम था और जो पैसा बनाकर निकल गए वो यहाँ पर बड़े प्लेयर्स थे। यहाँ पर हमारा काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। मैं भी यहाँ पर सोचा अपॉर्चुनिटी आएगी आएगी आएगी, लेकिन वो पास से एकदम से चले गई। हाँ, एक चीज़ है कि किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ, हमें कोई भी नुकसान उठाना नहीं पड़ा। हम तैयार थे कि हम खरीदेंगे अगर बाजार नीचे आएगा तो, बाजार नीचे आया तो ना हम खरीदे ना हम बेचे, हम वहीं पर रहे। बेचना नहीं था यहाँ पर तो हम वहीं पर रहे, तो किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं हुआ, जो सबसे बढ़िया चीज। अब आप सब क्लियरली समझ गए होंगे कि क्या यहाँ पर हुआ। दो रीजन था, सबसे पहला यहाँ पर डाउ फ्यूचर था और दूसरा यहाँ पर बड़े प्लेयर था, दोनों काफी ज्यादा अनएक्सपेक्टेड था। अब यहां पर फाइनल बात पे आते हैं कि ये डाउ जोन्स जो था फ्यूचर्स वो 600 पॉइंट यहां पर कैसे बढ़ा। आज भी आपको बाजार ऊपर के तरफ ही यहां पर दिखाई देगा और हमारा बाजार भी दिन खत्म होते होते यहां पर तकरीबन 1200 पॉइंट का लो बनाया था शुरू में और वहां से प्लस 200 चला गया। तो ऐसा यहां पर क्यों हुआ? तो इसका सबसे बड़ा रीजन था जो एक्सपीरियंस किया गया वो था यहां पर Dead Cat Bounce.
अब ये Dead Cat Bounce क्या होता है आप यहाँ पर जानना चाहते होगे। Dead Cat Bounce देखिए यहाँ पर ऐसा चीज़ बोलते हैं, जब किसी भी चीज़ को आप ऊपर से फेंकते हो, काफ़ी ज़्यादा हाइट से फेंकते हो, तो वो थोड़ी सी बाउंस करती है और फिर वापस स्टेबल हो जाती है। तो ये Dead Cat Bounce में किसी भी इन्वेस्टर को नहीं फंसना है। Dead Cat Bounce generally America में बोलते हैं कि एक डेड कैट को भी अगर आप काफ़ी हाइट से फेंकोगे तो वो गिरने के बाद थोड़ा सा बाउंस कर देती है। यहाँ पर मैं बॉल का एग्जाम्पल ले लेता हूँ। बॉल को अगर आप यहाँ पर छठे सातवें फ्लोर से नीचे फेंकोगे तो बॉल गिरने के बाद थोड़ा सा बाउंस करेगा और फिर उसके बाद वापस ग्राउंड में आएगा, लेकिन एट the end वो ग्राउंड में ही चिपक जाएगा। तो आप ये समझने की कोशिश करिए कि ये एक Dead Cat Bounce हो सकता है। इसका मैं आपको और एग्जांपल बताता हूँ कि ये Dead Cat Bounce कहाँ पे देखा गया था और क्यों अगर आप यहाँ पर इस Dead Cat Bounce में फंस गए कि वापस से तेजी आ गई है तो आपका बहुत बड़ा बहुत बड़ा लॉस यहाँ पर हो सकता है। अब आगे क्या, तो स्ट्रेटेजी पे सेम फोकस करना है यहाँ पर कि 9800 में आपको अभी भी बेचना है। आपको यहाँ पर दूसरा चीज़ वेट एंड वॉच करना है, जब तक हमें क्लियर इंडिकेशन नहीं मिलेगा और किसी भी प्रकार का एक परसेंट का भी रिस्क नहीं रहेगा तभी हम यहाँ पर बाय करने के लिए आगे की तरफ बढ़ेंगे। अभी हमें सिर्फ वेट एंड वॉच करना है, पेशेंस बना के रखना है। याद रखिएगा फल उसी को मिल जाए जो धैर्य के साथ यहाँ पर रुके रहता है। तीसरा चीज़, आप म्यूचुअल फंड पे अभी इस वक्त फोकस कर सकते हैं। अपना जो पूरा का पूरा जो फोकस है वो शिफ्ट करिए आप म्यूचुअल फंड में। म्यूचुअल फंड में तीस से चौंतीस हज़ार के बीच में हमें ऐसा लगता है कि काफ़ी सही टाइम है म्यूचुअल फंड में थोड़ा थोड़ा करके अपनी SIP को बढ़ाने का या एक्यूमुलेट करने का या हर गिरावट में थोड़े पैसे यहाँ पर ऐड करने का, आप उसे यहाँ पर छोड़ नहीं सकते। और बुलिश होने के पहले, इससे पहले कि आप यहाँ पर बुलिश हो जाए, सोचे सब चीज़ यहाँ पर एकदम ठीक हो गया है, उसके पहले यहाँ पर आपके लिए एक वार्निंग है। तो एक सबसे बड़ी वार्निंग है, एक रेड अलर्ट सा यहाँ पर क्रिएट है इन्वेस्टर के लिए। आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि अगर यहाँ पर ये एक Dead Cat Bounce वाली सिचुएशन है तो बहुत बड़ा नुकसान आप यहाँ पर आ, उठा सकते हैं अगर आप यहाँ पर एक गलत डिसीजन ले लेते हो। देखिए कोरोना के पहले, कोविड के पहले भी हमें ये ऐसी बाउंस वाली रैली जो है वो हमें देखने को मिली थी। दो बार MARKET MARKET ने बता दिया था कि एक बहुत बड़ा Crash आपके सामने आ चुका है, लेकिन इन्वेस्टर्स नज़रअंदाज कर दिए और बारह हज़ार पे ले निवेश पे निवेश, निवेश पे निवेश करते गए और एकदम से वो Dead Cat Bounce खत्म हुआ और वहां पर आके वो फंस गए। और ये Dead Cat Bounce की सबसे बड़ी खासियत ही यही होती है कि इसे आप फैक्ट फिगर से जज नहीं कर सकते, ये होने के बाद ही आपको पता चलेगा कि ये चीज़ हो चुकी है। जैसे कि आज पता चला कि किसी ने भी, कोई भी एक्सपर्ट एनालिस्ट यहाँ पे नहीं कर सकता था कि Dead Cat Bounce आ सकती है, लेकिन आ गई। तो आप यहाँ पर समझने की कोशिश करिए, मैं आपको केसेस बताता हूँ जिससे कि आप यहाँ पर और रैशनल हो और ज़्यादा यहाँ पर सीख सके। देखिए सत्ताईस फरवरी यहाँ पर मैं आपको डाटा बता रहा हूँ। देखिए सत्ताईस फरवरी को कोविड का सबसे पहला Crash देखने को मिला था अमेरिकी बाजार में, चार प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली थी। उसके बाद एक बाउंस रैली आई, अगले दिन सबने नज़रअंदाज कर दिया, बोले अरे कोविड ऐसी है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं होगा, यहाँ की इकोनॉमी को नहीं होगा, यहाँ नहीं आएगा, छोटा मोटा केस रहेगा। उसके बाद नौ मार्च को फिर से एक झटका दिया अमेरिकी बाजार छः परसेंट का, लेकिन उसके बाद फिर तुरंत एकदम अर्जेंट बेसिस पे वहां पे आपको रिकवरी देखने को मिली। उसके अगले ही दिन यहाँ पर रिकवरी देखने को मिली।
उसके बाद यहाँ पर बाजार ने अपना जो रूप था वो दिखाना चालू किया। दो Dead Cat Bounce के बाद फाइनली फाइनली यहाँ पर अमेरिकी बाजार में आपको बताता हूँ, अब आप सुनिएगा। 27 फरवरी 9 मार्च को बाजार रिबाउंड किया, निवेशकों को मौका दिया कि आप यहाँ से निकल जाइए, मार्केट वॉलेटाइल हो चुका है, लेकिन निवेशक ने नज़रअंदाज कर दिया। जिन्होंने नज़रअंदाज किया, अब आप सुनिएगा, 9 मार्च 8% की गिरावट, कोई रैली नहीं। 11 मार्च 6% की गिरावट, कोई रैली नहीं। 16 मार्च 12% की गिरावट, कोई रैली नहीं। 18 मार्च 6% की गिरावट, कोई यहां पर कवर अप नहीं। 20 मार्च 4% की गिरावट, 27 मार्च 4% की गिरावट। एक ही महीने में 9 मार्च से लेके 27 मार्च तक अगर आप सबको जोड़ोगे तो 8% प्लस 6 प्लस 12 प्लस 6 प्लस 4 प्लस 4, 40% का मार्केट Crash, जो हम बोलते हैं ना 40% का मार्केट Crash हुआ, बॉटम बना, वो सारा चीज यहाँ पर मार्च में हो गया। लेकिन उस मार्च में, उस मार्च में आपको दो दिन यहाँ पर Dead Cat Bounce आपको दिखाई दिया था और आपको बताया गया था कि देखिए यहाँ पर बाजार काफ़ी ज़्यादा गिर रहा है और फिर उठ रहा है, लेकिन लोगों का भरोसा है कि ये ऊपर हो जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और उसके बाद बाजार 40% तक नीचे Crash कर गया। ऐसा जब Dead Cat Bounce दिखता है तो ये एक बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है। और फिर से 12 जून, 12 जून यानी कि कल की डेट, आज की डेट, माफ करिएगा, आज की डेट में आपने यहाँ पर हमने वही चीज विटनेस किया है, 6% की गिरावट। जब भी 3% की गिरावट होती है तो सावधान होना चाहिए। 6% की गिरावट और Dead Cat Bounce आज यहाँ पर तेजी के साथ बाजार ऊपर दिखाई दिया है। तो ये पहला इंडिकेशन है। जनरली 2 या 3 इंडिकेशन हमको मिलते हैं एक बड़ी गिरावट के पहले, तो अगर इसके बाद एक और गिरावट आती है तो आप सब यहाँ पर अलर्ट हो जाइएगा कि बाजार एक संकेत दे रहा है कि बहुत ही बड़ी गिरावट आगे आपको यहाँ पर दिखाई देने वाली है और वैसे भी अर्निंग्स यहाँ पर जल्दी आने वाले हैं, तो आप सब यहाँ पर सावधान रहने की जरूरत। इससे पहले मैं खत्म करूं, मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि Dead Cat Bounce में मैं भी फंस गया था। आ, मार्च का महीना था, मेरे को अच्छे से याद है, और बाजार यहाँ पर सर्किट लगाया था। आ, बाजार सर्किट लगाने के बाद क्या हुआ कि हम खरीदना चाहते थे, लेकिन तुरंत यहाँ पर हमारा भारतीय बाजार ही, हमारा भारतीय बाजार ही सर्किट लगाया। मैं खरीदना चाहता था, बहुत सारे लोग, निवेशक लोग खरीदना चाहते थे, लेकिन उसके एक घंटे बाद जब बाजार वापस से खुलता है तो बाजार खुलने के बाद क्या हुआ जी कि एकदम से रिकवरी हो गई, एकदम से बाजार यहाँ पर ऊपर के तरफ चला गया और उसके 2-3 दिन बाद फिर लगातार Crash पे Crash, Crash पे Crash, Crash पे Crash, Crash पे Crash होने लगा। इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूं कि मैंने भी यहां पर विटनेस किया, आपने भी यहां पर जरूर से विटनेस किया होगा, अभी 2-3 महीने पहले की ही बात है। तो अलर्ट रहने की यहाँ पर जरूरत है। आज का वीडियो में इतना ही था, आपको यहाँ पर उम्मीद है पसंद आया होगा आज का वीडियो। वीडियो के लिए यहाँ पर लाइक करिए और आज आपने यहाँ पर क्या किया आप मुझे बताइए। देखिए मैं अगर बताऊँ तो मैं तो कुछ भी नहीं कर पाया, सोचा लेकिन कुछ कर नहीं पाया, तो आप मुझे नीचे कमेंट के करके बताइए कि आपने यहाँ पर क्या किया, इसके साथ शेयर करिए बाकी लोग के साथ, ताकि वो यहाँ पर अलर्ट हो जाए कि खतरे की घंटी सामने यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो शेयर का काम तो मैं आपको हमेशा आपके ऊपर यहाँ पर छोड़ देता हूँ। Mutual fund, bank, finance, share market, economy से रिलेटेड चीजें सीखना चाहते कीजिए चैनल को सब्सक्राइब। मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे जल्दी।